प्रणाम। आज का हमारा टॉपिक है Low BP. जब ब्लड प्रेशर लो हो जाता है तो सबसे पहले हमें कैसे पता चले कि हमारा बीपी लो हो गया है। इसके लिए मैं आज आपको बहुत ही सरल तरीका बताने वाला हूं इस वीडियो के माध्यम से, और Low BP को आप पांच मिनट में कैसे सामान्य कर सकें ये मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा। यदि बीपी लो हो जाता है तो आपका मन नीचे गिर जाता है, आलस्य आने लगता है, मन में उत्साह नहीं होता, दिन में भी आपको नींद आती है, आपको बस ऐसा लगता है कि बस हर समय सोते रहें। तो आप समझ जाएं कि आपका बीपी लो हो रहा है, आप तुरंत अपना बीपी चेक करें और उसे सामान्य करने के लिए जो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं उस प्राणायाम का अभ्यास करें। प्राणायाम में Low BP को हाई करने के लिए हम सूर्यभेदी प्राणायाम का अभ्यास करेंगे। सूर्यभेदी करते कैसे, ध्यान से देखें। प्राणायाम मुद्रा बनाए पहले, अपने फर्स्ट और सेकंड फिंगर को अंगूठे के बेस में टच करें, अपने रिंग फिंगर से लेफ्ट नोस्ट्रल को बंद करेंगे, राइट नोस्ट्रल से श्वास लेंगे धीरे धीरे। श्वास लेने के पश्चात बंद लगाएं, राइट नोस्ट्रल को भी बंद कर लीजिए और जालंधर बंद, गर्दन को नीचे झुकाएंगे इस प्रकार से, और मूल बंद एनस भाग को ऊपर की ओर, अपने मूत्र इंद्रियों को ऊपर की ओर खींचें। ये दोनों बंद लगेंगे इसमें। श्वास को अंदर ही रोकें, श्वास को महसूस करें अपने अंदर। फिर बंद हटाते हुए लेफ्ट से श्वास को आप बाहर छोड़ देंगे धीरे धीरे। फिर राइट से लें, बंद लगाएं, जालंधर बंद, मूल बंद, मूल बंद, अपनी मूत्र इंद्रियों को एनस भाग को ऊपर की ओर खींच लीजिए। प्राण शक्ति का अनुभव करें, अपने गिरे हुए मन को उत्साह से भरें। बंद हटाएं और लेफ्ट से श्वास को बाहर छोड़ दीजिए। इस प्रकार से आपको कम से कम पांच मिनट करना है। अगर बीपी आपका साठ से भी नीचे चला गया तो आप इसे कम से कम पंद्रह मिनट करें। नीचे का बीपी अगर साठ से भी आपका नीचे आ जाता है तो इसका अभ्यास आप पंद्रह मिनट कम से कम करें सूर्यभेदी प्राणायाम का। राइट से श्वास लेना है, जितना समय श्वास को लेने में लगता है उतना ही समय श्वास को अंदर रोकें, होल्ड करें, बंद लगाएंगे, जालंधर बंद, गर्दन को इस प्रकार से नीचे झुकाएंगे, मूल बंद, एनस भाग अपनी मूत्र इंद्रियों को ऊपर की ओर खींच लीजिए पूरा।
कुछ समय रोकने के बाद फिर बंद हटाएं और राइट लेफ्ट से श्वास को आप बाहर छोड़ दीजिए। राइट से लेना है श्वास, रोकना है, लेफ्ट से छोड़ना है। ये सूर्यभेदी प्राणायाम का अभ्यास हो जाता है। इस अभ्यास को आप पूरे ध्यान से करें, सकारात्मकता के साथ करें, पॉजिटिव होकर करें। जब बीपी लो हो जाए तो प्राणायाम करते समय आप मन में ऐसा भाव रखें कि आपका बीपी बढ़ रहा है, सामान्य हो रहा है आपका बीपी बढ़कर। ऐसा मन में भाव, मन में उत्साह बनाओ, एक पॉजिटिविटी के साथ प्राणायाम का अभ्यास करो, तो आप देखेंगे कि बिना किसी दवाई के आपको राहत मिलेगी, आपका बीपी सामान्य हो जाएगा। साथ में आप कॉफी का प्रयोग कर सकते हैं बीपी लो में, और थोड़ा नींबू और नमक डालकर उस पानी को आप पी लीजिए, शिकंजी बना लीजिए जो है, इससे भी आपका बीपी बढ़ने लगता है। तो बहुत सी सरल अभ्यास है, घबराएं बिल्कुल नहीं बीपी लो होने पर। आप नियमित रूप से नाड़ी शोधन का अभ्यास करें प्रतिदिन सात मिनट, तो आपका बीपी लो होगा ही नहीं। और यदि लो हो गया तो आप सूर्यभेदी प्राणायाम का अभ्यास करें, तो आप पूरी तरह से इस प्रॉब्लम से मुक्ति पाएंगे। आप सभी स्वस्थ रहें, निरोग रहें। हम जल्द ही एक अगले टॉपिक के साथ मिलेंगे। आप सभी के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। ओम।
Subscribe करिए yog guru Rajesh चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए हमारी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट्स पाने के लिए।